तो बीपीएसी में आपकी सफलता के लिए गुविंदा आपको मेरी बहुत-बहुत बढ़ाई कैसा महशूस हो रहा है आपको सब्सक्राइब करके अच्छा लग रहा है और आपको सफल देख करके मैं भी बहुत ही खुश हूँ और बहुत ही अमारा मन वी जो है बहुत ही प्रशन हुआ और विशेश कर आप आप से तो हमारा जुड़ाओ रहा ही है मैं कुछ जो है बेसिक चीज पूछना चाहता हूं आपसे पहले तो यह ब पहली प्रत्किरिया क्या थी आप मेरी माता जी तो सर पढ़ी लिखी नहीं है तो उन्हों ने बस यहीं खुछी है कि बेटा बहुत बड़ा अफसर बन गया और पिता जी सुनने के बाद काफे बावक हुए सफलता में तो यहीं होता है जब आपने भी सुना होगा तो आप आपने वो चीज लिखा था ने कि जब आप कोई चीज मन से चाह लेते हैं तो पूरा ब्रहमांड हमारा साथ देने लगता है जो इच्छा करियों मनमाही प्रभु प्रसाद कछ दुरलब नहीं अगर आपने किसी चीज की बड़े मन से जो है इच्छा कर ली है तो वो जरू पूर सफल होता है डाक्टर कलाम का एक वाक आपने भी सुना होगा उन्होंने कहा था स्वपन कलपना नहीं है अस्तित्त का कारक है गीता में भी गीता के ग्रहमें अध्याय में भी एक लोग है यो यह चद्र सायोश है जो जैसा सोचता है दीरे-दीरे वैसा हो जाता है तो अध्याय में पूलता से देखा जाया तो बहुत सारे उन बच्चों को प्रेड़ा मिली है जो बच्चे कई बार मन दो तीन चांस में सफल नहीं होने से यह लगता है कि वास्तों में आगे सफल का यह नहीं मिले नहीं मिले तो आपकी सफल का अभी लोगों को संबल मिला है इस दो तीन बार बड़े मेहनत से दी और कई बर पीटी ही नहीं सफल हो पाते और कई बर पीटी हो जाता तो में से नहीं हो पाता है टो आप उन्से क्या चाहेंगे मेरा ऐसा मानना है कि जब भी हम लोग एक अगर सीड़ी जहां से लोग पीछे लूटते हैं वापस तफलता जैस्ट उसके अगरे कदम ही होती है इस बार सब्सक्राइब जो पोस्ट जाता था वो मिला सर तो मुझे कहीं लगता है कि यह भी शाती के साथ सफलता रही जो है बहुत सारे लोगों को सफलता मिलती है जो सही से लगे रहते हैं अपने पढ़ाई में और उनका आत्म विश्वास जिनका नहीं डिखता है अंधते उनको सफलता मिलती है अच्छा आप ये उन विद्यार्थियों के लिए उन विद्यार्थियों से को क्या सुझाओ देना चाहेंगे जो विद्यार्थि अभी पहली बार त अब प्रसूस किया हो ऐसे कुछ जो है अनुभाव से ये कुछ सूत्र बताएं तो मैंने सर्वन अनुभाव किया है कि कुछ पहले कुछ अटेंट में मैंने लिखने का प्रयास बहुत कम किया था और साथी साथ मेरी जौब थी उसके कारण भी थोड़ा सा समय का भाव और सर्दोस्तों के साथ इधर इधर समय थ्वढ़ा जादा वेर्थ किया था लेकिन इस बार सर मैंने पुरी तरह एक तरह से लाट उसने फर्स्ट अटेंट करें और इसके बाद सर अगर सफलता नहीं भी मिलती है तो एक बहुत अच्छी पंक्ति मैंने अशर कहीं पड़ी थी कि सफलता इंसान को बस शनिक खुशी देती है लेकिन सफलता इंसान को तजुर्बा देता है तो अगली बार उसी तजुर्बा के साथ हाप एक रहंकर वनीगे बहुत अच्छी बात और व्यक्तिक में निखार आता जाता है जैसे आपने कहा कि कई बार सही समय ने चानक ने भी कहा है कि दयाल होने के लिए के लिए होना पड़ता है कई बार आपने जो सब्सक्राइब करना चाहते हैं उनके लिए बहुत बड़ा मेसेज आपने दिया कि कुछ समय के लिए स्वार्थी होना पड़ता है स्वार्थी को स्वयम को समर्पित करना पड़ता है सारे छण को समर्पित करते हैं तो आप में निखार आता है आपका कौशल विक्सित होता है आप उस चीज के लिए योग हो जाते अच्छा यह चीज और आप बताना चाहेंगे खासकर जो ग्रामीर प्रिष्ट भोम के बढ़ाएं या वह अपनी तैयारी का स्वयम से भी कर सकते हैं और अपनी स्वयम की तैयारी से भी क्या इस सफलता को अर्जित कर सकते हैं आपको क्या लगता है सब्सक्राइब कर सकते हैं मुझे नहीं लगता कि उन्हें गाइडलाइन की कमी होगी क्योंकि आज कर दिजिटल जमाना है ऑच्छी समय में देखा जानी की कमी नहीं नहीं है दिजिटल जैसे हमारे पास साधन हो चुका है आप अपटना में आखे दिल्ली कर करता है पढ़ी तियारीत कर रही घौत कर बिहार में आप देखते हैं कि लोग लड़कियों को कम तरह पढ़ाते रहें पछले कुछ वरसों में रहा कि सब्सक्राइक हैं और वह ्यंकि पढ़ना चाहती हैं अपने जीवन को बदलना चाहती है तो उन्हें लिए इस तरीके से जो है उनके लिए क्या सुझाव देना चाहेंगे या कुछ ऐसा जो आपके मन हो की ऐसा करने पर महिलाओं के लिए बेटियों के लिए थोड़ा और आसान हो जाएगी सपलता तो आपने कुछ अनुभाव आप गताईए ज़रा सर इसके लिए तो हमारे मन्निय मुख्यमंत्री दी का बहुत बहुत ताबार है कि उन्होंने महिलाओं को विशेश रुप से प्रुसान देने के लिए 35% आरक्षन दिया है इसके कारण भी आज हर पिता जो है और उनका सकसेज रेशियो तर बढ़ा है और इसके कारण हर पिता चाहते हैं कि मेरी बेटी भी एक अच्छी अफिसर बने और लगभग सर अक्सर ऐसे गाओं में हर वर्ष कोई ऐसे गाओं में रिजल्ट देखा जा रहा है जहां से कभी कोई लड़की कुछ नहीं कर पाई है और उनको देखकर सर अक्सर और भी लड़कियां प्रेरित हो र और बहुत अच्छा सर उन्होंने विहार के और वाले बैच में बहुत सारी बेटियों ने शुरू में एसाई बनने में काम्याब रही आपने देखा भी इस पी अपने क्लास में भी बहुत सारी बच्चीयां थी जिए साई हुई पूजा का नाम आप जानते होंगे पूज से यह सब बढ़ा प्रेरक है कि स्टेप बाई स्टेप बड़ी सफलता की तरफ बढ़ रही है और उन माता पिटा को इससे दूसरे माता पिटा भी प्रेश्ट हो रहे कि बेटियों को पढ़ाएंगे तो निस्चित रोप से उन्हें भी सभलता मिलेगी अच्छा आप कुछ मैं चाहूंगा कि आप अपना प्रस्टनल जो है जो अनुवा आपने किया खासकर जीएस की तैयारी करते समय या आप जो एसे का पेपर आ गया है इसके संबंध में आप क्या आपको अनुवा हुआ और क्या सुझाओ देना चाहेंगे विद्यारतियों को कि जीएस पेपर वन जीएस पेपर टू या एससे की तैयारी या आप्शनल भी अपका क्वालिफाइंग भी है लेकिन फिर भी उसको कैसे ध्यान रखा जाए इसके संबंध में अपना कुछ सुझाओ दीजिए अपने अनुवस आजा केजिए अप्शनल के लिए तो अभी से उसको रख सकते हैं आपको एक्ष्टा एफर्ट सब्दिक में नहीं देना पड़ेगा और आपके पास समय अपने अधर सब्जेट के लिए ऐसे के लिए आपको पड़े आप समय अच्छी बाद है और जीएस पेपर वन और टू में क्या इस पैड़िया आपने अपना है प्रिवेस को मैंने लगवाग एक मुझे लगता था पिछले तीन चार सब्सक्राइब करते हैं उतने ही ज्यादा आपके अंदर से वह दिए सर एक बार लिखते समय सर अपनी गलतिया नहीं पता चलती है या फिर हम अच्छा लिखे या गलत यह तो नहीं है लेकिन अगर अगली बार आप लिख रहा है या उसको दुबारा पढ़ना है अपको खुद अश्सास होता है कि मैं यहां और बेटर कर सकता है वह बहुत अच्छी बार क्योंकि जब आप लिखते हैं तो कई बार कुछ संटेंस चूट जाते हैं कुछ विचार चूट कहीं से डाले और यह सर राइटिंग प्रैक्टिस से होता है कि वो सिस्टेमाटिक तरीके से मुझ लिख पाते हैं तो और अभी जो नया सिलेबस है नया पैटर्न है सर उसके तो यहीं क्याना चाहूंगा कि पीटी और मेंस दोनों की साथ-साथ तैयारी आगने वाले चाहिए जैसा होगे आपने पीटी तो दिया ही रहा तो ऐसे में फूप को अपने बेसिक को और मजबूत करना होगा अपने समझ को भी और बिक्शित करना जो थोड़ा सा टॉफ है जिसके लिए अलग से रणित अपनानी चाहिए आपनी क्या उस दोनों पेपर में कुछ ऐसा पार्ट महसूस किया या नहीं तो पेपर टूथ थोड़ा सा टफ लगता है क्योंकि मार्किंग उसमें देखा जाता है कि अक्सर थोड़ा जो एक्सपेक्टेड होता है इस्टूडेंट को वह तर नहीं मिल पाता है मुझे लगता है कि वहां पर कुछ एक्स्टाओर्डिनरी करने किया हो सकता है सब्जेक्ट भी है लेकिन टेक्निकल है इन दोनों पर मुझे लगता है कि स्टैट वाले पार्ट पे थोड़ा सा मैनत करने की ज़रूरत है उससे अच्छा नंबर आए इन सब्सक्राइए पीटी के लिए पीटी की परिछा के लिए क्या रणीती अपनानी चाहिए क्योंकि कि आज कल आप देख रहे होंगे बहुत सारे अच्छे विद्यार्थियों कभी कई वर पीटी नहीं हो पाता है कि पहले अब तक बैसिकली सट्वी तक और 66 तक तो सब्सक्राइब घटना चाहिए कि या कोई भी यूनिक लुसेंट वारा अबजेक्टिव टाइप पड़के पर रिफरेंस बुक उन्हें पढ़ना पड़ेगा सिस्टीनाइंथ में सर जैसा कि हमने देखा है कि बहुत कम कुश्चन था और तो वह सर वन लाइनर पढ़के नहीं आने वाली है यहां तक देखा होगा आपने की यूपी एसी के पैटर्न पर भी कुश्चन आया जी में स सवाल एकनोमी का भी वेटेश बढ़ाया और गहरे प्रस्ण भी पहले भी कह रहे थे कि वह प्रस्ण पूछेंगे ताकि अच्छे अधिकारी मिल सके बिहार के प्रशासन में बड़ा बदलाव ला सके अच्छा प्रयास है लेकिन इसके लिए विद्यार्थियों को प्रंप करने में उनको आसानी हो सके तभी को पकड़ पाएंगे तो क्या इसके लिए लगता है कि नोट्स बनाने की का कितना महत्त्य है नोट्स बनाना चाहिए नहीं बनाना चाहिए बनाना चाहिए अपना अपना तरीका है जैसे मैं सर कोई विशेष बड़ा बड़ा नोट्स नहीं बनाता था था जो भी पढ़ता था चैप्टर वेज भूग से और उससे सर फिर अपने लैंगवेज में कोशन आंसर करने की कोशिश करता था क्योंकि सर अगर भूग से सर बड़ा बड़ा अंसर लिखने के बाद की आपके अपनी मौलिक भासा आंसर मैं नहीं आपाती है बुग का रटा or वाता था तो से बॉलेट कोउइंट्स में लिखता था और उसके बाद अपनी समझ के यही होना भी चाहिए क्योंकि जब तक याद करने के लिए क्या रणनीती आपने अपनाया क्यों आपको याद रहे और हमेशा जो है आपके काम आए तर इसका बड़ा अच्छा सरा आज ही मुझसे मेरे एक जुनियर्स में पूछा या जाता हूं मैंने उसके सवाल पूछा है कि क्या आप कखा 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 और अभी सीडी भूल गया है कि मैं उन्हें पूछा क्यों बोले कि सार अक्तर आखों के सामने आता है तो मैं ने वहीं उन्हें बोला कि बस इसी तरह अक्तर प्रैक्टिस की जिए और चैप्टर को एक महीन दो महीने के अंतराल पर उसको रिविजन करते रही है और बस रिवीजन ही सर न भूलने के लिए अगरवाइस हम किसे चीज का रिवीजन कर दें हमने फिक्ट क्लास में सर क्या पढ़ा सा आज भी भूल गया सर लेकिन जो चीज हम आज भी यूज करने वाली चीज हम कभी भी नहीं भूलते हैं क्योंकि वह हमारे प्रेक्टिस में हमारे अनुभाव से जुड़ जाती है निश्यद्रों अच्छा एक चीज और आप बताएंगे इंटर्व्यू के लिए तैयारी के लिए बच्चों को क्या सुरुवात से ध्यान देना चाहिए या जब इंटर्व्यू मेंस का रिजल्ट आ जाए तभी इंटर्व्यू की त मुझे बस यहीं लग रहा है कि आपको अभी से अपने अटिट्यूड में अपने बिहवियर में अगर आप एक रिक्षे वाले से भी बात कर रहे हैं तो उससे भी उस लहजे में बात कीजिए वह सर आपको नेच्छा लोग होते हैं जिन्होंने पचीज साल साल सर्विस दे और आपका इंट्रेक्शन बहुत ही प्रापर नहीं दिखेगा अगर आर्टिफिश्यल देशन उसके लिए कोई मार्किंग नहीं की जाती है क्योंकि आप क्या है आपकी प्रस्नाल्टी रियल में क्या है उसी चीज़ का परिच्छन होता है और बहुत सारे बिद्यास कृति मुझे लगता वह सही नहीं रहता है सुरुवात से ही इंटर्व्यू की त्यारी करनी चाहिए अच्छा अब दो सवाल मैं और आपसे करना चाहूंगा कौन सी ऐसी बात थी या कोई ऐसी घटना थी जिससे प्रेरित हो करके आपने बीपीसी की तैयारी या सिविल सर्विसर् सब्सक्राइब करें लुग बेटे को मेरे नाम से जाने इसका मुझे कोई परवा नहीं है लेकिन हम चाहते हैं कि लोग मुझे अपने बेटे के नाम से जाने सर्व एक तो यह घटना थी सर्व दूसरा सर कि मुझे याद है लगभग 2013-2014 की बात है सर उस समय मैं तयारी ही करता था सर बैंकिंग एससी का और मेरे एक फ्रेंड का सर ज्वाइनिंग था एयर फोर्स में लेकिन उसके पास सर रेसिडेंस सर्टिफिकेट नहीं था सर और उन्होंने सीओ से बहुत बार रिक्वेस्ट किया सर लेकिन किसी कारण सर अपने जिला के सब्सक्राइब के पास अन्मंडल के गया सर अन्मंडल सर अन्मंडल पर अधिकारी से हमने काफी रिक्वेस्ट किया और उन्होंने सीओ को सर फोन किया और विदिन वान आवर सर हम लोग को आवासीय प्रमान पत्र प्रवाइड करा दिया गया उसके बाद उसके बाद से मुझे लग जैसे यह वास्तों में प्रेरित ऐसे ही घटनाओं से होता है जहां उसे कहीं कोई उसका टच जुड़ा होता है कि ऐसी चीजे जैसे आपने यह पॉइंट्स बताया तो जो है बहुत ही अच्छा अच्छा दूसरी बात यह बताईए कि कब से वास्त कि त्यारी करता था और से जेल 17 में मेरा था अच्छा मांक्स आया था अच्छा पोस्ट मिलने के चांस थी लेकिन किसी कारण वस उस पर कोट केस हुआ और वो कैंसील हो गया था तो मैं फ्रस्टेट था लेकिन हमारे एक सुबचिंता को सर ने फिर कहा कि अभी बीपेसी का अच्छा और उससे पहले आपने प्रस्टेट नहीं दिया नो सर कभी सीजियल का अपने देना शुरू किया था अभी 2014 से 2014 से मैं और था उसके बाद सब्सक्राइब मैं आएकर विवाग में हुए 2015 से अच्छा बहुत सारे बच्चों का मुझे याद आया कि बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि वीपेसी तो एक बड़ा टाइम टेकन एक्जाम है यह यह उससे पहले विकलप होना चाहिए आपका क्या अनुवह है या सीधर तैहरी करना चाहिए वीपेसी यह आज से कुछ वर्सों पहले तर ऐसा ज़रूर था लोग कहते थे वीपेसी पंच वर्षी योजना दस वर्षी योजना है लेकिन सर अभी वर्तमान समय में अगर देखा जाए तो इतना सुचारू रुख से चल रहा है कि अधर इस्टेट के भी जो काफी रूची ले रहे हैं बहुत बढ़ी शंख्या में दिल्ली से आप देखिए दूसरे राज्यों स संख्या बढ़ी है तो इसका मतलब है कि विकल्प कोई जरूरी नहीं संकल्प का कोई विकल्प नहीं बहुत अच्छी बात अच्छा एक चीज और आपसे मैं पूछना चाहता हूं कि जो विद्यार्थी अब बीपेसी की तैयारी कर रहे हैं तो क्या उन्हें बीपेसी के सा करनी चाहिए अगर जिनके पास अर्ली है तो मेरा माना यह है कि यूपेसी की तैयारी करनी चाहिए तो मुझे लगता है कि विपेसी के लिए फिर अलग से उनको बहुत ज्यादा एफट लगाने की ज़रूत नहीं है बर दिहार स्पेशल पर फोकस करना पड़ेगा तो क्या आगी करेंगे या विचार नहीं है इक सब्सक्राइब कर सकता हूं अब पहले से उसके लिए वखाई हैं तो जो है अच्छा लगा आप से बात चीत करके अच्छा दूसरा एक छोटी सी बात और है कि एक बड़ा अच्छा पॉइंट आपने यह डिसकस किया कि पहले यूपीएसी की त्यारी करना चाहिए क्योंकि यूपीएसी की त्यारी गर्वक्चे की रहेंगे तो उनका एक अच्छी स्टडी रहेंगी तो वो वीपीएसी का इसका इस्काम भी तो उसमें आसानी से क्वालिफाई हो पाएंगे जैसे कोई दिक्कत नहीं बसरते वीपीएसी और यूपीहसी के सिलेबस में कम है तो उसी लेबर करके अगर तयारी करते हैं तो लिपीस की तयारी थोड़ा सजंदी हो जाएगी में जल्दी सफलता मिल सकती है यूपीस्टी में थोड़ा टाइम लगता है वाकि तो आप तो आपको नहीं लगता कि वीपीसी यूपीसी में कोई बहुत ज़दा डिफरें तो चलिए बहुत ही अच्छा लगा आप से बातचीत करके आप जीवन में और भी जानते हैं बड़ी उचाईयों को प्राप्त करें और खूब आगे जाए और आप हमेशा खुश रहे हमारी बहुत बहुत शुब कामना है आपको थैंक यू सब्सक्राइब